हेलो फ्रेंट्स स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर तो फ्रेंट्स पिछली वीडियो में हमने ब्लाउस के फ्रन पार्ट का डिजाइन बनाया था इस वीडियो में हम इसके बैक पार्ट का डिजाइन सीखेंगे तो फ्रन पार्ट का वीडियो अगर आप लोगों ने तो आपके blouse की जितनी भी length होगी उसमें आप एक इंच प्लस कर दीजे तो मेरी blouse की length है साढ़े तेरा इंच एक इंच प्लस करने के बाद यह साढ़े चौदा इंच का हो जाएगा shoulder मैंने रखा है 6 इंच बराबर करने के लिए नीचे के side भी 6 इंच पर mark कर लेंगे और armhole की लंबाई मैंने रखी है 6 इंच यह देखे इस तरीके से mark करने के बाद line draw कर लेंगे तो इस blouse को मैं 36 inch chest size के according तियार करूंगी तो 36 का यहां हम 14 हिस्सा लेंगे तो 9 इंच पर mark कर लेंगे यह देखे और 12 इंच सिलाई margin के लिए रखेंगे तो इसी तरीके से जो मेरी कमर की fitting है 30 inch की है तो 30 का हम 24 हिस्सा लेंगे 7 इंच पर 1 इंच हम tucks के लिए marking करेंगे और 12 सिलाई margin के लिए रखेंगे कि द्खिए तो इस तरीके से marking करने के बाद line draw कर लेंगे और यहाँ पर गुलाई देते हुए आर्म होल का सेव देंगे यह देखे इस तरीके से अब हम नेक की मार्किंग करेंगे तो नेक की चोड़ाई मैंने रखिए धाई इंच आप अपने मेजर्मेंट के हिसाब से यहाँ नेक की चोड़ाई रखेंगे तो लंबाई मैंने रखिए 11 इंच यहाँ भी आप अपने पसंद से नेक की लंबाई रख सकते हैं तो धाई इंच पर मार्क करने के बाद सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे यह देखे इस तरीके से सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे तो यह जो डिजाइन है फ्रेंड मैं वी नेक पर बनाऊंगी तो इस तरीके से लाइन खिषते हुए हम वी का सेव दे देंगे यह दिखे इस तरीके से अगर आप इसको ऐसी रखना चाते हैं तो इसे भी रख सकते हैं लेकिन मैं यहाँ पर हलका सा इसमें राउंड़ सेप दे दूँगी यह देखिये हलका सा अब हम यहाँ टक्स के लिए मार्किंग करेंगे तो यह देखे चारेंच पर हम मार्क करेंगे और यह जो मार्क है वहाँ पर छोटी सी कट लगा लेंगे यह देखे तो इस तरीके से हमारी टोटल मार्किंग हो चुकी है अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं यह देखे तो इस तरीके से हम कट कर लेंगे नेक की कटिंग हम बाद में करेंगे तो यहां तक कटि दूसरे बाग पर भी ले जाएंगे ये देखे इस तरीके से दूसरे बाग पर मार्किंग करने के बाद इसको हम गहरा कर लेंगे ये देखे इस तरीके से अच्छे से गहरा कर लेंगे और इसको फीर से फोल्ड कर लेंगे फोल्ड करने के बाद इसके सेंटर पर हम छोटी सी क लगा लेंगे यह देखिए तो चलिए फ्रेंड, अब हम इसकी कटिंग मेन फैब्रिक पर भी कर लेते हैं तो यह देखिए मेन फैब्रिक भी मैंने कट कर लिया है और सभी तरफ से हाफ-ाफेंच socio रखा है तो इस तरीके से हम main fabric को open करेंगे और जो अस्तर का कपड़ा है उसको भी open करते हुए इसके उपर बिछा देंगे ये देखे, तो अच्छे से center से center मिलाते हुए इसको हम set कर देंगे और pin से attach कर देंगे, ये देखे, ताकि सिलते समय हमारा जो कपड़ा है इधर उधर नाखिस के, तो अच्छे से हम यहाँ पर pin से attach कर देंगे और ये देखे, जहाँ पर हमारी line है, उसके आधे inch के दूरी पर या फिर आधे inch से हलका साब कम ले सकते हो, उतने दूरी पर हमें सिलाई लगा लेना है ये देखे, और पूरे में complete कर लेना है ये देखे friend, पूरे blouse में मैंने सिलाई लगा कर complete कर लिया है अब जितनी भी हमारी extra fabric होगी, उसको हम cut करके अलग कर लेंगे ये देखे, इस तरीके से extra fabric भी मैंने cut करके अलग कर लिया है अब हम इसको center से fold कर लेंगे और जो हमारी marking है, उसी पर cut लगा लेंगे ये देखे, इस तरीके से हमने नेकी cutting कर लिया है अब ये जो हमारा cut हुआ भाग है, उसकी marking हम pasting paper के उपर भी कर लेंगे ये देखे, अगर चाहें तो friend आप pasting paper लगा सकते हैं नई तो ऐसे भी सिलाई लगा सकते हैं पर pasting paper लगाने से वी नेक के उपर अच्छे से मजबूती आएगी तो ये देखे, इस तरीके से हम इसको रख देंगे paper जो है हमारा double है तो इस तरीके से रखने के बाद पीन से set कर देंगे और इस तरीके से marking कर लेंगे ये देखे, अच्छे से marking को हम गहरा कर लेंगे और कम से कम सबाएक इंच की दूरी पर हम दूसरी marking कर लेंगे ये देखे, इस तरीके से marking करने के बाद इसकी हम cutting कर लेंगे तो यहां तक cutting करने के बाद अब हम पीन को निकाल लेंगे यह देखें अब हम इसको center से एक बार fold कर लेंगे और यह जो हमने marking करी है उसको हम दुसरे side भी ले जाएंगे ये देखे इस तरीके से हमने दुसरे साइट भी इसकी मार्किंग कर ली है अब हम इसको गहरा कर लेंगे और प्रेस करके इसको कपड़े पर चिपका लेंगे तो इस तरीके से मैंने प्रेस से चिपका लिया है और हाफ आफ इन सभी तरब से एक्षा रखा है उसी extra कपड़े को हम इस तरीके से fold करते जाएंगे और इसको complete कर लेंगे ये देखिए इस तरीके से और ये जो हमने marking करी है उसके थोड़े दूरी पर हम सिलाई लगा लेंगे ये देखिए इस तरीके से सिलाई लगाते हो इसको complete कर लेंगे उसके बाद जो ये अंदर का हमारा एक्ष्टा पेपर है उसको हम कट करके निकाल लेंगे ये दिखें इस तरीके से हमने कट करके निकाल लिया है अब हम ब्लाउस को लेंगे और नेक को इस तरीके से सेट कर देंगे ये दिखें और पीन से अटेच कर देंगे यह दिखिए कम से कम दो से तीन जगा हम यहाँ पीन लगा कर अटेच कर देंगे इस तरीके से और जहाँ पर हमने पहले सिलाई लगाया था उसी की किनारे पर हम एक और सिलाई लगा लेंगे यह दिखिए इस तरीके से अच्छे से किनारे किनारे और सिलाई लगा लेंगे यह देखे पूरे राउंड पर अब हम इसको इस तरीके से पलट लेंगे यह देखे और पट्टी की उपर एक टॉप स्टिच लगा लेंगे यह देखिए इस तरीके से धागी की कटिंग करने के बाद अब हम पट्टी को बैक साइट ले जाएंगे और अच्छे से सेट करने के बाद इस पर प्रेस चला लेंगे तो यह देखिए फ्रेंड अच्छे से मैंने प्रेस लगा लिया हैं अब हम इसको एक बार फोल्ड करेंगे बीच से और टक्स के लिए हमने जहाँ पर कट लगाया था वहाँ एक और बार कट लगा लेंगे और यहाँ से पौने एक इंच की उपर एक माग करेंगे और इस तरीके से कट की उपर मिला लेंगे कि दिखे इस तरीके से और इसकी हम cutting कर लेंगे इस तरीके से cut कर लेंगे open कर लेंगे अब यहीं टक से हम कपड़े को इस तरीके से fold करेंगे half inch अंदर की और दबाएंगे और उपर की और mark करेंगे पौने 5 इंच पर यह देखिए पौने 5 इंच पर मैंने mark कर लिया है इसी mark से मिलाते हुए हम अच्छे से सिलाई लगा लेंगे और lock लगा लेंगे तो same method यूज करते हुए हम दूसरे side के tux को भी ready कर लेंगे यह देखिए यहाँ भी हम half inch अंदर की और दबाएंगे और उपर की और पौने 5 इंच पर mark कर लेंगे इसी mark से मिलाते हुए इसको भी हम complete कर लेंगे यह देखिए धागे की अच्छे से cutting कर लेंगे तो इस तरीके से हमारा या टक्स लग के तयार हो चुका है अब हम क्या करेंगे इसके किनारे पर पट्टी अटेच करेंगे तो यह देखिए फ्रेंट दो इन चोड़ा मैंने पट्टी लिया है उसको इस तरीके से ब्लाउस के उपर रखेंगे और दोनों को अटेच कर देंगे यह देखिए जो भी हमारी एक्ष्रा फैब्रीक है उसको हम cut कर लेंगे और इसकी किनारे पर छोटी छोटी cut लगा लेंगे इस तरीके से पट्टी को पलट करके इसकी उपर टॉप स्टीच लगा लेंगे और ब्लाउस को उल्टा करते हुए पट्टी को फोल्ड कर लेंगे यह देखिए इस तरीके से उल्टा कर लेंगे ब्लाउस को और पट्टी को भाफ इंच अंदर के और fold करते हूँ इसकी किनारे पर सिलाई लगा लेंगे ये देखें इस तरीके से अच्छे से बराबर fold करते जाएंगे और इसको complete कर लेंगे ये देखें तो इसी के साथ हमने यह blouse complete कर लिया है अब design बनाने के लिए हम कपरा लेंगे तो देखे, धाइन, चोड़ा, मैंने ये कपड़ा लिया है, बहुत सारा, इस तरीके से हम फोल्ड करेंगे, ट्राइंगल सेप में, और इसकी किनारे पर सिलाई लगा लेंगे, ये देखे, और फिर धागे की कटिंग करने के बाद, इसकी किनारे को भी बराबर कट लगा लें तो सेम इसी तरीके से हम बहुत सारा, ट्राइंगल सेप का ये डिजाइन बना कर कंप्लीट कर लेंगे, तो अभी के लिए हम इसको साइड कर देते हैं, अब हम ये अलग सा कपड़ा लेंगे, बोब बनाने के लिए, तो देखे फ्रेंट, ये मैंने अस्तर का कपड़ा लिय अब अस्तर के कपड़े को हम मेन फैब्रिक के उपर रखेंगे और पूरे किनारे पर सिलाई लगाते हुए इसको कम्प्लीट कर लेंगे यह देखे इस तरीके से और जो भी हमारी एक्षा फैब्रिक होगी उसको भी हम कट कर लेंगे तो यहां तक कम्प्लीट करने के बाद अ दागे की कटिंग कर लेंगे और जो हमने सिलाई लगाया है उसको सेंटर पर ले आएंगे यह देखे इस तरीके से सेंटर पर ले जाने के बाद दोनों किनारों को हम सिलाई लगा लेंगे यह देखे इसी तरीके से आप भी सिलाई लगा लेंगे इस किनारे को भी अच्छे से सिलाई लगाते इसको कम्प्लीट कर लेंगे यह देखे इस तरीके से धागे की कटिंग करने के बाद इसकी किनारे पर हम कट लगा लेंगे एक्स्टा कपड़ा यह देखे इसके कॉर्णर पर भी हम अच्छे से कट लगा लेंगे ताकि यह अच्छे से पलट जाए और इसके corner अच्छे से दिखे यह देखिए जहाँ पर खुला जगा था वहाँ से हम कपड़े को निकाल लेंगे बाहर और इसको सीधा कर लेंगे यह देखिए इस तरीके से अच्छे से कोई सी भी नुकिली चीच के साहिता से इसके corner को निकाल लेंगे और जहां हमारा खुला भाग था उसको सिलाई करके बंद कर देंगे यह देखिए तो इस तरीके से हमारा यह चोकोर सेप का बन गया है अब हम इसको beach से एक बर fold कर लेंगे और इसके center पर mark कर लेंगे यह देखिए इस तरीके से marking हमने कर लिया है अब इस तरीके से चुणनट बनाते हुए हम इसको fold कर लेंगे यह देखिए तो इस तरीके से हमारा यह बोबन के तयार हो गया है beach को हम सुईधागे की मदद से सिलाई कर लेंगे या फिर machine से भी सिलाई कर सकते हैं अब बोब के नीचे ribbon बनाने के लिए मैंने ये कपड़ा लेया है जिसकी लंबाई मैंने रखी है 8.5 इंच और double में इसकी चोड़ाई है 3 इंच अब यहाँ से 2 इंच पर हम माग करेंगे और नीचे साइड से उपर की ओर 2 इंच पर माग करेंगे इन दोनों माग को मिलाते हुए तिर्ची लाइन खीच लेंगे यहाँ से भी हम नीचे की ओर तिर्ची लाइन खीच लेंगे और इसकी cutting कर लेंगे ये देखें, तो same cutting हम दूसरे fabric पर भी कर लेंगे, क्योंकि यहां हम दो ribbon बनाएंगे, अगर आप चाहें तो इस ribbon का लंबाई आप ज़्यादा भी रख सकते हैं, मैंने यहां normal size का रखा है, ये देखें इस तरीके से दोनों को cut करने के बाद, इसको हम सिलाई लगा के complete कर लें लेंगे, complete करने के बाद इसको हम सिधा कर लेंगे, ये देखें, इस तरीके से अच्छे से इसके point को निकाल लेंगे, ये देखें, बराबर, ये देखें, corner को अच्छे से निकालने के बाद, अगर आप चाहें तो इस पर प्रेस लगा सकते हैं, लेकिन आपका कपड़ा ना दिखें, तो आप इस पर प्रेस ना लगाए, ये ऐसे ही फुला फुला ज्यादा अच्छा दिखता हैं, तो इस तरीके से दोनों को हम तिर्चे में जॉइन कर लेंगे, ये देखें, इस तरीके से जॉइन करने के बाद ये जो हमारा बो है, वो ऐसे लगेगा, तो जो ह बहुत ही असानी से ये डिजाइन बना सकते हो, तो इस तरीके से एक एक करके हम पूरे नेक पर इसको लगा करके कम्प्लीट कर लेंगे, ये देखें, यहाँ तक इसको हमने कम्प्लीट कर लिया है, अब अच्छे से लॉग लगाने के बाद धागे की कटिंग कर लेंगे, ये देखें, इस तरीके से, यहाँ पर हमने 14 पीस ट्राइंगल सेप का डिजाइन लगाया है, आप चाहें तो इसे पास-पास में भी लगा सकते हैं, या दूर-दूर में भी लगा सकते हैं, तो जो हमने रिबन तयार किया था, उसको नेक के कम से कम, एक इंच नीचे हम इस के उपर सिलाई चला लेंगे, यह दिखें, और धागे की कटिंग कर लेंगे, अब लाश्ट जो हमने बो तयार किया था, उसको इस तरीके से रखेंगे, और सुई धागे की मदद से इसको अटेच कर देंगे, और हम कोई सब ही मैचिंग का, या फिर अपने पसंद का बटन लगा लेंगे, बो की सेंटर पर, तो इसी के साथ हमारा यह दिजाइन बनकर कम्प्लीट हो गया है, तो फ्रेंड्स आप सभी को यह दिजाइन कैसा लगा, कमेंट करके जरूर बताइएगा, अगर अच्छा लगा हो, तो एक लाइक जरूर कीजिएगा, तो फ्रेंड्स वी वीडियो में तब तक के लिए बाल बाल